Smart Meter में जो भी बिल आता है उसे न तो आप देख पाते हैं, वो सेंट्रली एक ऑफिस से गाइड होता है। यह भी देखा जाता है कि कभी अचानक बहुत कटौती हो रही है, कभी माइनस में चला जाता है। अभी एक मित्र से बात हो रही थी, वो एक महीना के लिए घर से बाहर थे और उनके घर का मीटर माइनस बत्तीस हज़ार। और घर घर में ये घटनाएँ हो रही है, हर व्यक्ति परेशान है। Smart Meter जो लगाया गया है वो हैकर्स की पहुंच के अंदर है, उसको हैक भी किया जा सकता है और उसमें जो बिल उठा रहा है उसको काफ़ी खर्चीला है। Smart Meter के इंस्टॉलेशन पर तत्काल रोक लगाने की मांग कांग्रेस पार्टी करती है। जो पुरानी मीटर व्यवस्था थी अभी उसी को लागू किया जाए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar में इन दिनों Smart Meter एक ऐसा चीज़ है जिसे लेकर के लोगों के लिए उनका मीटर डाउन हो रहा है, यानी कि Smart Meter का बिल कब क्या आ जाए इसे लेकर के किसी को कोई नहीं, कुछ नहीं पता है। तो इन तमाम चीज़ों को लेकर के अब राज्य की विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने राज्य की नीतीश सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। कांग्रेस की ओर से 30 सितंबर को पूरे राज्य के तमाम प्रखंडों में इसे Smart Meter के खिलाफ एक विशेष अभियान चलाया गया और अब 2 अक्टूबर से एक बार फिर से पूरे राज्य में Smart Meter के खिलाफ जन जागरूकता अभियान भी कांग्रेस की ओर से चलाया जा रहा है। तो आखिर Smart Meter कैसे आम लोगों के लिए बड़ी परेशानी बन चुका है और Smart Meter के खिलाफ आखिर कांग्रेस क्यों अपने अभियान को आगे बढ़ा रही है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं पूर्व IAS अधिकारी गोरखनाथ जी, जो कि हाल फिलहाल ही कांग्रेस में शामिल हुए हैं। तो गोरखनाथ इस तमाम मुद्दों पर क्या चाहते हैं और कांग्रेस पार्टी की क्या मांग है, हम आइए उनसे बात करते हैं। गोरखनाथ जी, आपने जैसा भी बताया था कि कांग्रेस पार्टी की ओर से एक बड़ा अभियान चलाया जा रहा है, आखिर यह अभियान Smart Meter के खिलाफ क्यों है?
धन्यवाद प्रियरंजन जी। Smart Meter सरकार के द्वारा अभी घर घर में लगाया जा रहा है। सरकार के द्वारा बिजली उपलब्ध तो कराई गई है, इसके लिए सरकार को तो साधुवाद है, लेकिन बिजली के खर्च पर जो Smart Meter की व्यवस्था है उसमें बिल्कुल स्मार्ट लूट की व्यवस्था की गई है। Smart Meter में कोई ट्रांसपेरेंट व्यवस्था नहीं की गई है। अभी Smart Meter में जो भी बिल आता है उसे न तो आप देख पाते हैं, वो सेंट्रली एक ऑफिस से गाइड होता है। यह भी देखा जाता है कि कभी अचानक बहुत कटौती हो रही है, कभी माइनस में चला जाता है। अभी एक मित्र से बात हो रही थी, वो एक महीना के लिए घर से बाहर थे और उनके घर का मीटर माइनस बत्तीस हज़ार हो गया। वे बड़े परेशान हुए, वापस आए तो उनका बिल बिजली भी कटी हुई थी। जब उन्होंने बत्तीस हज़ार से अधिक रुपया उसमें डाला तो बिजली चालू हुई। उसके बाद उन्होंने कंप्लेन किया, कोई सुनवाई नहीं हुई। उन्होंने फिर परिचय ढूंढा और परिचय के माध्यम से जब उनको देखा गया तो पाया गया कि उनका मॉडेम ख़राब था। तो इस तरह की एक घटना के बारे में मैं जिक्र कर रहा हूँ और घर घर में ये घटनाएँ हो रही है, हर व्यक्ति परेशान है। Smart Meter जो लगाया गया है वो हैकर्स की पहुंच के अंदर है, उसको हैक भी किया जा सकता है और उसमें जो बिल उठा रहा है उसको काफ़ी खर्चीला है। इस एक तरह से ये पुराने मीटर में ये व्यवस्था थी कि जो बिल आप कंज्यूम करते हैं उसे एक मीटर रीडर आके देखता था और तब वो बिजली बिल आपको देता था। बिजली कटने की व्यवस्था नहीं थी। अभी ये है कि अचानक बिजली कट जाती है। अन्य राज्यों में व्यवस्था की गई है कि बिजली कटने के पूर्व कम से कम आपको सूचित किया जाए, आपको बताया जाए, लेकिन यहाँ कोई ऐसा सिस्टम नहीं बनाया गया है। अगर आपको कोई ग्रीवांस है तो उसके निपटाने के लिए कोई ग्रीवांस सेल भी नहीं तैयार किया गया है। एक नंबर उन्नीस सौ बारह दिया गया है, जिस नंबर पर आप कॉल कीजिएगा तो कभी लगेगा ही नहीं। बहुत ही विपरीत स्थिति पैदा जनता के बीच होगी। पर
तो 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 आखिर जो तमाम बातें आप बता रहे हैं कि इस प्रकार की परेशानियां हो रही हैं, तो इसे लेकर के कांग्रेस चाहती क्या है? क्या आपकी पार्टी चाहती है Bihar में Smart Meter का किया क्या जाए, क्या इसका हो?
Smart Meter के इंस्टॉलेशन पर तत्काल रोक लगाने की मांग कांग्रेस पार्टी करती है। जो पुरानी मीटर व्यवस्था थी अभी उसी को लागू किया जाए। अभी कांग्रेस पार्टी की यही डिमांड है।
तो 2 अक्टूबर से आप लोग एक राज्य स्तरीय अभियान चला रहे हैं, क्या है ये राज्य स्तरीय अभियान?
राज्य स्तरीय अभियान है कि दो से सात तक हम लोग जन जागरण, माने जनता को ये बताएंगे घूम घूम के हर जिलों में, हर प्रखंडों में कि आपको के साथ सरकार लूट कर रही है। अभी जितनी भी बिजली कंपनियां हैं सब अपने आप को फ़ायदे में दिखा रहा है और जनता का पैसा लूटा जा रहा है। जनता घाटे में चल रही है और सरकार फ़ायदे में चल रही है, जबकि प्रजातंत्र प्रजा के लिए होती है, पूरा तंत्र प्रजा के लिए काम करता है। तो इसलिए कांग्रेस पार्टी इसकी घोर विरोध करती है, घोर भर्त्सना करती है और मांग करती है कि पुराने मीटर व्यवस्था को ही लागू किया जाए।
एक तो ये Smart Meter की बात है, एक मैं और आपसे ये सवाल करूंगा कि Bihar में इन दिनों ज़मीन सर्वे का काम चल रहा है, ज़मीन सर्वे को लेकर के भी कई तरह की लोग परेशानी झेल रहे हैं, तो इस पर आखिर कांग्रेस पार्टी का क्या मत है? क्या Bihar में ज़मीन सर्वे सही है या फिर इसमें भी कुछ बदलाव होना चाहिए?
जमीन सर्वे का निर्णय तो सही है, लेकिन इस निर्णय के पूर्व एक गेस्टेशन पीरियड होना चाहिए, कम से कम छः महीना का, जिसमें कि सभी जो भी भूमि धारित करते हैं, जिनके पास भूमि है, उसके भूमि का पहले लेखा जोखा सही किया जाए। जब देश आज़ाद हुआ तो भूमि सुधार कानून पास किया गया और भूमि सुधार कानून पास करने के बाद ज़मींदारों का उन्मूलन हुआ और कृषकों के ज़मीन सीधे आम जन सरकार के नियंत्रण में आई और सरकार में नियंत्रण में आने के बाद ज़मीन के बहुत सारे किस्म हुए। गैर मजरुआ आम ज़मीन, गैर मजरुआ खास ज़मीन, गैर मजरुआ मालिक, कैसरे हिंद और रैयती ज़मीन। और इसमें भी पाया गया कि पहले लोग बंटवारा आपस में जो करते थे वो बंटवारा मौखिक बंटवारा करते थे और मौखिक बंटवारा करने के बाद सब अपना अपना रसीद कटा के उस भूमि का उपयोग करते थे। लेकिन कुछ परिवार में ऐसे भी होते थे कि कुछ परिवार के लोग सशक्त आर्थिक रूप से होते थे, कुछ आर्थिक रूप से कमज़ोर होते थे, तो उस दौरान उन्होंने ज़मीन का सेल भी किया। और आज की स्थिति ये है कि अब सेल करने के बाद वो पूरे ज़मीन में हिस्सा मांग रहे हैं। इस तरह सर्वे के बाद घर घर में विवाद पैदा हो गया है।
तो तो सर्वे की जो परेशानी आई है, सर्वे में जो चुनौतियां लोग झेल रहे हैं, तो इस सर्वे को लेकर के आप लोगों का क्या सुझाव होगा कि नीतीश सरकार इस सर्वे में क्या सुझाव देना चाहेंगे?
मेरा ये सुझाव होगा कि सर्वे के पूर्व पहले हर प्रखंड अंचलों में जितने भी भूधारी हैं उनके ज़मीनों की सही ले, सही लेखा जोखा तैयार कर लिया जाए। उसके ज़मीन का दाखिल खारिज में क्या गड़बड़ी है। अभी देखा क्या जा रहा है, अंचलों में भ्रष्टाचार भी कायम है, आम आदमी का काम नहीं हो रहा है, दौड़ते दौड़ते लोग परेशान हैं। सरकार के स्तर से उसको निपटाने की व्यवस्था की गई है, लेकिन किसी भी अंचल का निरीक्षण करने पर यह पाया जाता है कि दाखिल खारिज काफ़ी लंबे अरसे से लंबित है। तो जब तक आप सभी ज़मीन को कायम नहीं कर देंगे जिस भूधारी का है, तब तक सर्वे होने से घर घर में विवाद होगा और खूनी विवाद बढ़ेगा।
तो Bihar में चाहे Smart Meter हो, जिसे हमें अभी बता रहे थे गोरखनाथ की कैसे ये स्मार्ट लूट है, और चाहे यह ज़मीन सर्वे है जो घर घर में खून खराबा कराने वाले एक ऐसे पहल के रूप में सरकार करा दी है, जिसके लेकर के कांग्रेस का मानना है कि राज्य भर में यह ज़मीन सर्वे आम लोगों के लिए बड़ी मुसीबत है। तो इन तमाम चीज़ों पर हमारे साथ बात कर रहे थे गोरखनाथ, जो बता रहे थे कि कांग्रेस कैसे Smart Meter और ज़मीन सर्वे को लेकर के अपना विरोध जता रही है। तो आगे आने वाले दिनों में इन तमाम मुद्दों को लेकर के और क्या कांग्रेस का रवैया रहता है, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। बने रहें News4Nation के साथ।